Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr Ranjana Gupta आज B.Sc. IIIYear की सीरीज में जो टॉपिक कंटिन्यू कर रही हूँ that is structure of ear. Let's begin today's topic, structure of human ear. Ear जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, हमारे सेंस ऑर्गन का एक तरह से पार्ट है, क्योंकि हम जो हियरिंग है पूरा वो उस पर डिपेंड करता है। तो इस, जो हम स्ट्रक्चर को हम देखें तो वो ईयर है वो एक बोन से सराउंड रहता है जिसे हम temporalbone कहते हैं। और स्ट्रक्चर की बात करें तो ईयर, ईयर के जो हैं थ्री पार्ट्स होते हैं, एक्सटर्नल ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर या इंटरनल ईयर। तो एक्सटर्नल ईयर जैसे जो हमारा ईयर है, ये द-, जो पार्ट हमें बाहर से विजिबल है और एक कैनाल के फॉर्म में एक इसके अंदर auditorymaetus होता है, जो कैन इसका इस तरह का पार्ट है, उसे हम कहते हैं एक्सटर्नल ईयर। तो ये जो है मैंने यहाँ पर ये जो बनाया है that is earpinna, इसको हम क्योंकि earpinna कहते हैं तो earpinna. और उसके बाद ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है that is external auditorymaetus. तो ये जो दोनों पार्ट मिलके एक्सटर्नल ईयर बनाते हैं। इसके बाद जो ये सेकंड पार्ट आपको दिख रहा है जिसके अंदर थ्री बोन्स होती हैं, that is incus, malleus, incus, stapes. Malleus, incus और स्टेपिस, ये जो तीनों मिलके मिडिल ईयर का पार्ट बनाती हैं। और तीसरा जो पार्ट है that is inner ear, जहाँ पर इसका हम देखें तो ये vestibule वाला पार्ट और cochlea वाला पार्ट होता है। अभी हम यहाँ थोड़ा सा इसके डिटेल में जाएंगे। तो जो एक्सटर्नल ईयर है, मैंने इसमें बताया earpinna, auditorymaetus and tympanum. Tympanum ये जो पार्ट है जिसे हम ईयर ड्रम भी कहते हैं, जो कि यहाँ पर ओवल स्ट्रक्चर है, वो जो है इसका tympanum है। जो ऑडिट earpinna है ये जो है साउंड कलेक्शन का काम करता है, क्योंकि जब हम सुनते हैं तो जो हमारा earpinna है वहाँ हम वाइब्रेशंस जो आते हैं वो उसके द्वारा रिसीव किए जाते हैं। तो इसीलिए जो यहाँ पर जो पूरा जो earpinna है हमें एक, अ, जो है सुनने में हेल्प करता है। तो auditorymaetus with small hairs like structure and cerumen glands. यहाँ पर जो auditorymaetus है उसमें पूरे जो है सीलरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं और इसके अलावा यहाँ एक अंदर की तरफ cerumen gland होती है। Cerumen glands जो हैं वो एक वैक्स लाइक सिक्रीशंस प्रोड्यूस करती हैं। इसका बेनिफिट ये है कि जो हमारे जब हम हमारा जो ईयर है उसके अंदर कोई भी सॉइल या सैंड पार्टिकल्स या कोई भी बैक्टीरिया या इस तरह के इन्फेक्शियस कोई भी थिंग्स हैं, यदि वो एंटर करते हैं तो वो यहीं पर जो है कैप्चर कर लिए जाते हैं, उनको अंदर एंटर नहीं होने दिया जाता, क्योंकि ये जो cerumen gland है वो जो वैक्स लाइक सिक्रीशंस प्रोड्यूस करती है वो उसके द्वारा उसमें ही एडियर हो जाते हैं, उससे चिपक जाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो है वो आग इस जो वैक्स जो प्रेजेंट होता है वो यहीं पर प्रेजेंट होता है मेनली।
Tympanum consist of skin, connective tissue and mucous membrane. अब हम जो टिम्पेनम की बात करें, जो आपको ये राउंडेड स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये तीन पार्ट से मिलकर बना होता है। इधर की साइड जो स्ट्रक्चर हम देखें that is skin, ये जो बाहर की तरफ जो बिल्कुल पार्ट है ऑडिटरी मीटर्स के जस्ट साइड में। उसके बाद बीच में जो इसके अंदर फ्लूइड फिल्ड रहता है that is connective tissue, और इनर साइड पर जो है वो that is इसका म्यूकस मेम्ब्रेन, अंदर की साइड जो है इसकी म्यूकस मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। तो इस तरह से जो है टिम्पेनम फॉर्म होता है। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर अभी मैंने आपको डिस्क्राइब किया वो एक्सटर्नल ईयर का था। जो ईयर पिन्ना है वो कार्टिलेज का बना होता है, इसी वजह से इसके अंदर हमें फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई देती है। ये पार्ट हमारा बोनी नहीं होता, हम ये टच करके देखें तो थोड़ा सा तो हार्ड है लेकिन बहुत हार्ड नहीं है। तो ये जो पार्ट है ये हमारा कार्टिलेज का बना हुआ है। ईयर पिन्ना जो हम देखते हैं कि अदर एनिमल्स के अंदर भी, जैसे डॉग है, कैट है, इन सब के अंदर भी हमें एक्सटर्नल ईयर जो दिखाई देता है, देता है वो इसका ईयर पिन्ना ही होता है। तो आपने नोटिस किया होगा जब कोई भी उनको साउंड सुनाई देती है या कोई फील इस तरह का आता है कि कहीं से कोई उनको डरा रहा है, धमका रहा है या कुछ भी, तो वो एक उस चीज़ को ध्यान से सुनने के लिए अपने जो कान खड़े कर लेते हैं। या हम भी यदि हमें वाइब्रेशंस प्रॉपर सुनाई नहीं दे रहे हों तो हम अपने कान के पीछे इस तरह से यदि हाथ लगा के सुनने की कोशिश करें तो जो साउंड है वो और भी ज़्यादा क्लियर सुनाई देती है। तो इसलिए जो ईयर पिन्ना है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वाइब्रेशंस को कलेक्ट करने में या हम के sound hearing of the sound में। अब बात करते हैं मिडिल ईयर की। मिडिल ईयर मैंने जैसे बताया ये जो सेंटर पार्ट है ये मिडिल ईयर का पार्ट है जिसके अंदर थ्री बोन्स होती हैं। पहली बोन है इसके अंदर malleus, malleus जो कि हैमर शेप्ड बोन होती है, इस तरह की आपको जो ग्रीन कलर की बोन दिखाई दे रही है that is malleus. इसके बाद जो सेकंड बोन होती है that is incus, जो थोड़ा ट्रायंगुलर शेप की होती है, और स्टेपिस है, स्टेपिस थर्ड बोन होती है जो कि स्मॉलेस्ट बोन ऑफ बॉडी के नाम से जानी जाती है, वो जो है थोड़ा सा ट्यूबुलर होती है और राउंडेड होती है। अब जो malleus है वो बिल्कुल कांटेक्ट में होती है ईयर ड्रम के या हम कहें टिम्पेनम के, जबकि जो स्टेपिस है वो डायरेक्टली कांटेक्ट में होती है इंटरनल ईयर के। तो इस तरह से ये तीनों बोन जो है आपस में कनेक्टेड रहती हैं और यहीं से जो एक ओरिजिनेट होती हुई हमें ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता है जिसे हम यूस्टेशियन ट्यूब कहते हैं। ये जो यूस्टेशियन ट्यूब है ये फेरिंग्स तक कनेक्ट होती है। तो आपने नोटिस किया होगा कि भी हम अपने ईयर ड्रॉप डालते हैं तो वो उसका टेस्ट हमें अपने गले में महसूस होता है। तो यही रीज़न है कि जो हमारा ईयर है वो भी हमारे फेरिंग्स से कनेक्टेड है। तो जो यहाँ से इसकी कनेक्शन होने की वजह से जो कोई भी यदि हम ईयर ड्रॉप यहाँ यूज़ करते हैं वो यूस्टेशियन ट्यूब के थ्रू जो है वो हमारे फेरिंग्स तक पहुँच जाते हैं। तो ये तो जो ईयर ऑसिकल्स है, मिडिल ईयर का पार्ट ईयर ऑसिकल्स है, और मिडिल ईयर का मेन काम है amplification of the sound, sound को एम्पलीफाई करना। And from the middle ear originate a cartilaginous yellow elastic, और जो ये आपको मैंने आपको जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर यूस्टेशियन ट्यूब बताई है, ये भी जो है वो कार्टिलेज की बनी हुई होती है। अब जब साउंड वाइब्रेशंस यहाँ से पहुँचते हैं तो सबसे पहले वो टच करते हैं malleus को, और malleus जो है वो वाइब्रेट करती है, और वो फिर वो वाइब्रेशंस थ्रू incus पहुँचते हैं स्टेपिस तक। और स्टेपिस जो है क्योंकि वो इंटरनल ईयर के कनेक्शन में है, और जहाँ पर जो हमारा मेन हियरिंग ऑर्गन है that is cochlea present है, वो उससे कनेक्टेड रहता है, जिसके बारे में मैं आगे डिस्कस करूँगी। अब इनर ईयर या इंटरनल ईयर की बात करें तो वो हमें इस तरह से बैलून लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता है जिस पर तीन ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। ये जो तीनों ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है वो मैंने ये पार्ट जो इंटरनल ईयर का है यहाँ पर जो है थोड़ा सा क्लियर बनाया है या एनलार्ज करके आपको अलग से दिखाया है। ये जो है इस तरह का स्ट्रक्चर होता है बैलून लाइक, और वो आगे की ओर टर्न होता है। ये जो पूरा इनर ईयर जो है वो दो पार्ट से बना है, बोनी एंड मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ। अब ये जो मैंने पूरा बनाया हुआ है इसके अंदर ये जो बाहर वाला पार्ट है that is bonylabyrinth, ये मैंने लिखा हुआ है bonylabyrinth. और जो bonylabyrinth है इसके अंदर जो फ्लूइड भरा रहता है उसे हम कहते हैं Perilymph. इसी के अंदर जो एक बैलून लाइक जो है स्ट्रक्चर, दो बैलून लाइक स्ट्रक्चर ये होते हैं और वो फिर एक ट्यूब की फॉर्म में एनलार्ज करते हैं। ये जो होता है ये इसका मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ वाला पार्ट है, और मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के अंदर भी एक फ्लूइड फील्ड रहता है that is endolymph. यहाँ पर मैंने मेंशन किया है। तो ये तो पूरा मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ है और इसके अंदर जो फ्लूइड है ग्रीन कलर का आपको जो दिखाई दे रहा है that is endolymph. अब जो ऊपर की तरफ जो दो पार्ट आपको दिखाई दे रहे हैं that is small balloon like structure, they are जो ऊपर वाला पार्ट है that is utricle और जो नीचे वाला पार्ट है that is sacule, और ये दोनों मिलके जो बनाते हैं वो ओटोलिथ ऑर्गन बनाते हैं। इसी ओटोलिथ ऑर्गन से utricle वाले पार्ट से हमें ओरिजिनेट, और ये जो पूरा पार्ट है ये ऊपर का पार्ट जहाँ पर ओटोलिथ और सेमी सर्कुलर कैनाल्स, ये जो तीनों हैं, तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, वो जो है एक दूसरे के 90 डिग्री एंगल पर प्रेजेंट होती हैं। तो ये इतना पार्ट है, ये जो पार्ट है वो कहलाता है vestibule. यहाँ पर यहाँ तक का पार्ट जो है वो vestibule कहलाता है, और इससे नीचे का जो फोल्डेड पार्ट है वो cochlea कहलाता है। तो जो vestibule वाला पार्ट है वो that is organ of equilibrium. यहाँ पर जो semi circular canal plus Otolith organ, that is organ of equilibrium. तो जो ये दोनों ही मिलके जो बना रहे हैं वो vestibule बना रहे हैं, इसलिए जो ये पूरा पार्ट हो गया that is organ of equilibrium, means body को बैलेंस करने का काम करता है। जबकि जो cochlea है उसे हम ऑर्गन ऑफ हियरिंग कहते हैं, जो कि हमारे सुनने में हेल्प करता है। ये पूरे जो जितना भी हम साउंड कोई हमें सुनाई देती है वो इसी की हेल्प से हम जो है उसमें वाइब्रेशंस होते हैं, वो कैसे होते हैं उसके बारे में मैं अगले वीडियो के अंदर कंटिन्यू करूँगी, मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग। लेकिन अभी मैं आपको केवल स्ट्रक्चर जो है वो डिस्क्राइब कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो इस तरह का ये जो पूरा पार्ट है, ये जो मैंने रेड डॉट डॉट से पूरा मार्क किया है, ये जो है पूरा है cochlea है। अब बात जो मैंने सेमी सर्कुलर कैनाल्स की बात की थी, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा और उनको एनलार्ज करके बनाया है, बहुत क्लियर नहीं आ पा रहा है यहाँ पर। अब ये क्योंकि यहीं से ओरिजिनेट होते हैं तो इनकी आउटर लेयर हमें देखें तो उसमें हमें bonylabyrinth के अंदर जो है Perilymph भरा हुआ होता है, उसके अंदर एक और ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर जो है एंडोलिम्फ भरा होता है। तो हम यहाँ पर मैं एक और जैसे आपको कर, बताती हूँ कि नीचे के पार्ट इस तरह से स्वेल होते हैं और ये इस तरह से पूरा स्ट्रक्चर होता है और इसके अंदर ही एक और ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर हमें दिखाई देता है इस तरह से। तो ये जो पार्ट है, यहाँ पर जो ये फ्लूइड भरा है, ये जो फ्लूइड होगा that is Perilymph, Perilymph. जबकि यहाँ जो फ्लूइड भरा है, जो अंदर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर एक और दिखाई दे रहा है, that is endolymph. तो इस तरह से ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं वो इस तरह के से हमें दिखाई देते हैं। अब ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं जो कि जिनका नंबर थ्री होता है, उनको हम उनका अरेंजमेंट देखें तो वो एक दूसरे से मैंने कहा 90 डिग्री का एंगल फॉर्म करते हैं। अब वो 90 डिग्री का एंगल कैसे फॉर्म करते हैं, जो मैं बात कर रही हूँ सेमी सर्कुलर कैनाल वो किस तरह से 90 डिग्री पर एक दूसरे से अरेंज होती हैं, उसके लिए हम ऐसे देख सकते हैं। सपोज एक की पोजीशन इस तरह से है तो दूसरे की जो पोजीशन होगी वो इस तरह से होगी इसके, तो ये दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पर हैं। अब थर्ड वन की यदि हम बात करें तो थर्ड वन की पोजीशन जो है वो इस तरह से, और थर्ड वन जो है उसकी पोजीशन जो है वो इस तरह से होगी। तो इस तरह से जो है वो तीनों की पोजीशन रहेगी। तो ये जो तीनों ही एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल जो है वो फॉर्म कर रहे हैं। तो इसी तरह से जो है ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं वो इस तरह से जो है वो अरेंज होती हैं। तो ये था पूरा आपका structure of human ear. I think आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें और मेरे वीडियो यदि पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं इसका जो कंटिन्यू कर रही हूँ मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग, तो जब भी आप देखें तो दोनों वीडियो को यदि मतलब स्ट्रक्चर समझना है तो that is sufficient, but यदि आपको मैकेनिज्म देखना है तो उसके लिए आपको पहले स्ट्रक्चर समझना ज़्यादा ज़रूरी होगा।